नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। Ajit Doval से बात करने के बावजूद अपनी हरकतों से बाज नहीं आया चीन। चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। भारत चीन सीमा विवाद के बीच दोनों पक्षों में विशेष प्रतिनिधि स्तरीय बातचीत भी हुई थी। बातचीत के बाद दोनों पक्ष के सैनिक गलवान घाटी में पीछे हटने को तैयार भी हो गए थे। मीडिया हाउस की रिपोर्ट के अनुसार चीन में अन्य चैनलों के साथ साथ गलवान घाटी में तनावपूर्ण स्थिति को हल करने के लिए ऐसा स्तरीय वार्ता का प्रस्ताव रखा था। भारतीय पक्ष ने कहा कि राजनीतिक और सैन्य चैनल स्थिति को डी एक्सकेलेट करने के लिए उपयुक्त है, लेकिन इसमें भारत चीन सीमा मसलों पर परामर्श और समन्वय के लिए कार्यतंत्र शामिल है। हालांकि मिली जानकारी के अनुसार ऐसा स्तरीय वार्ता के बावजूद चीन अभी भी शांतिपूर्ण रवैया नहीं दिखा रहा है। बीते सोमवार को कुछ चीनी सैनिक फिंगर चार और फिंगर पांच की ओर बढ़ते देखे गए थे। वन्यजीव बोर्ड ने Tiger Reserve की तर्ज पर डॉल्फिन के संरक्षण की कही बात। वन्यजीव बोर्ड ने गंगा डॉल्फिन के संरक्षण की बात कही है, जिसके तहत बोर्ड ने टाइगर, हाथी, घड़ियाल और कछुआ रिजर्व सेंचुरी की तर्ज पर संरक्षण करने का दावा किया है। राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड के अंठावनवीं बैठक में गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन का संरक्षण अब टाइगर, घड़ियाल और हाथियों की तर्ज पर किया जाएगा, जिसके परिणाम स्वरूप अब डॉल्फिन की संख्या को बढ़ाने और गंगा में फिर से इनकी आवाजाही को बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार एक मुश्त योजना बनाकर काम करेगी। वैसे गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन एक ऐसी प्रजाति है जिसे अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संगठन और भारतीय वन्यजीव अधिनियम द्वारा संरक्षित जीवों की श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है। भारत में प्राइवेट ट्रेन चलाने के लिए Global transport में बड़ी कंपनियों ने दिखाई रुचि। ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी जैसे Hyundai, Hitachi, Mitsui, Bombardier, Siemens जैसी कंपनियों ने भारत में प्राइवेट ट्रेन के परिचालन करवाने के फैसले में अपनी रुचि दिखाई है। भारतीय रेलवे द्वारा दी गई पॉलिसी के तहत इन सभी कंपनियों ने अपनी अभिरुचि पत्र को जमा करवा दिया है। प्राइवेट ट्रेन चलाने में अपनी रुचि दिखाने वाली कंपनियों में जापान की Hitachi India, Mitsui and company और ग्लोबन का नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, भारत ने प्राइवेट ट्रेन चलाने के प्रोजेक्ट के लिए अक्टूबर 2019 में एक सचिवों के समूह का गठन किया था और विभिन्न प्रतिभागियों से विस्तृत चर्चा के बाद यह फैसला लिया गया है। वहीं भारतीय रेलवे ने इस बाबत कहा है कि वर्तमान में चल रही मेल एक्सप्रेस ट्रेन में से केवल पांच प्रतिशत ट्रेन को ही प्राइवेट कंपनियों को चलाने के लिए दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 जुलाई को ब्रिटेन में India Global Meet को करेंगे संबोधित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 जुलाई यानी कि कल ब्रिटेन में आयोजित India ग्लोबल वीक 2020 को संबोधित करने वाले हैं, जिसमें भारत के व्यापार और विदेशी निवेश की संभावनाओं पर चर्चा होगी। India इंक ग्रुप के चेयरमैन और सीईओ मनोज लाडवा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के तहत कहा है कि जैसे कि विश्व में covid-19 की छाया से बाहर निकलने के लिए कोशिश कर भारत अपने अपार प्रतिभा, अपनी तकनीक क्षमता और नेतृत्व के लिए बढ़ती चाह के साथ वैश्विक मामलों में एक केंद्रीय भूमिका निभा रहा है। मुझे विश्वास है कि भारतीय प्रधानमंत्री का दुनिया को दिए जाने वाला संदेश नई शुरुआत करने से संबंधित होगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, covid-19 के मद्देनजर तीन दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन ऑनलाइन मंच पर करवाया जा रहा है।
भारत के बाद अब TIK TOK पर America भी लगाएगा बैन। भारत ने कुछ दिनों पहले TIK TOK समेत उनसठ चीनी ऐप्स को बंद कर दिया था, जिसके बाद अब TIK TOK बातचीत के जरिए दोबारा से भारतीय बाजार में घुसने की कोशिश कर रहा है। वहीं अब TIK TOK की मुश्किलें America में भी बढ़ने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार भारत के तर्ज पर America भी जल्द ही इस पर बैन लगा सकता है, जिसकी पुष्टि पहले तो विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने की थी, जिसके बाद अब राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भी चीनी ऐप TIK TOK को America में प्रतिबंधित करने की बात कही है। मिली जानकारी के अनुसार अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान कहा है कि हाँ, हम TIK TOK को बंद करने पर विचार कर रहे हैं, यह एक बड़ा कारोबार है। इतना ही नहीं, अमेरिकी राष्ट्रपति ने चीन के खिलाफ एक बार फिर से बयानबाजी करते हुए साफ तौर पर कहा है कि चीन ने covid-19 को फैलाकर बेहद ही निंदनीय काम किया है। विश्व बैंक की तरफ से Namami Gange प्रोग्राम के लिए दिए जाएंगे 3023 करोड़ रुपए। Namami Gange कार्यक्रम के लिए विश्व के बैंक की तरफ से 40 करोड़ डॉलर यानी कि 3023 करोड़ रुपए की सहायता मिलने वाली है, जिसके बाद गंगा नदी के पुनरुद्धार का काम किया जाएगा। और साथ ही विश्व बैंक ने बीते दिन कहा है कि दूसरी राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन परियोजना में नदी के बढ़ रहे हानिकारक कण को कम करने और नदी के बेसिन का प्रबंधन मजबूत करने में मदद मिलेगी। 40 करोड़ डॉलर में से 38.1 करोड़ डॉलर यानी कि दो हजार आठ सौ उनासी करोड़ रुपए रेंट के रूप में दिए जाएंगे और 1.9 करोड़ डॉलर यानी कि 143 करोड़ रुपए विश्व बैंक गारंटी के रूप में दिए जाएंगे। कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर फिर कसा तंज। covid-19 के इस माहौल के बीच राजनीति भी जोर शोर से देखने को मिल रही है। कांग्रेस लगातार मोदी सरकार पर निशाना साधते रहती है। इसी क्रम में एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी ने बेरोजगारी के मुद्दे पर केंद्र सरकार को निशाने पर लिया है। कांग्रेस नेता के सी वेणुगोपाल ने एक बयान में कहा है कि केंद्र की मोदी सरकार देश के लिए विलक्षण और विशेष रूप से विनाशकारी साबित हुई है। सत्ता में आने के बाद से देश को सभी सामाजिक आर्थिक सूचकांक को पीछे छोड़ते हुए नीचे ले गई है, पर खासतौर पर पिछले तीन महीने में जब से covid-19 का असर देखने को मिला है, सरकार द्वारा लिए गए फैसले विचारहीन और नासमझी वाले हैं। कांग्रेस ने दावा किया है कि एच वन बी वीजा को निलंबित के बाद America के फैसले से दो लाख भारतीयों को घर वापस भेजा जाएगा। वैसे ही राज्य में बेरोजगारी चरम पर है, उसके बाद बाहर के देशों से वापस भेजे गए लोगों की परेशानी और ज्यादा बढ़ जाएगी। covid-19 के बीच में अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने WHO को दिया एक और झटका। covid-19 के इस माहौल में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप बार बार WHO द्वारा चीन की साजिशों को छिपाने का दावा करते आए हैं। वहीं उन्होंने इसी क्रम में एक बार फिर से WHO को करारा झटका दिया है, जिसके तहत America ने आधिकारिक तौर पर America को विश्व स्वास्थ्य संगठन से अलग कर दिया है, जिसकी जानकारी अमेरिकी सांसद की तरफ से साझा की गई है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस को राष्ट्रपति कार्यालय से यह जानकारी मिली है कि America कोरोना के बीच WHO से आधिकारिक तौर पर अलग हो गया है। covid-19 के बीच ट्रंप ने America को अलग थलग कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, अमेरिकी राष्ट्रपति ने WHO के खिलाफ बयानबाजी करते हुए कहा था कि संगठन पूरी तरह से चीन के नियंत्रण में है और America से अपना नाता तोड़ सकता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने covid-19 के हवा से फैलने की बात को माना, जहां बीते कुछ समय पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस बात से साफ इनकार कर दिया था कि covid-19 का संक्रमण हवा में भी तेजी से फैलता है। वहीं अब विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नया खुलासा किया है, जिसके तहत संगठन ने माना है कि covid-19 का संक्रमण हवा में फैल रहा है। कुछ वैज्ञानिकों के एक समूह ने WHO से गुहार लगाई थी कि वो covid-19 के संक्रमण को लेकर अपनी गाइडलाइन बदले और लोगों में यह कैसे फैल रहा है इस बात का जिक्र करे। वहीं दूसरी तरफ विश्व स्वास्थ्य संगठन के covid-19 की तकनीक टीम का नेतृत्व कर रहे मारिया वैन का कहना है कि covid-19 के हवा के जरिए संक्रमण फैलने को लेकर बातचीत लगातार जारी है। हालांकि WHO ने कोरोना को लेकर पहले बयान दिया था कि यह किसी के छींकने या खांसने पर ड्रॉपलेट्स के जरिए दूसरे लोगों में फैल रहा है। क्लिनिकल इन्फेक्शियस जर्नल ने बीते दिन यह दावा किया था कि covid-19 के कण हवा में भी तैरते रहते हैं। आज है Sourav Ganguly का जन्मदिन। भारतीय टीम के पूर्व खिलाड़ी और बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष Sourav Ganguly का जन्मदिन है। टीम India के पूर्व क्रिकेटर मोहम्मद कैफ ने उनके जन्मदिन पर उन्हें शुभकामनाएं दी हैं, जिसके तहत उन्होंने अपने ट्विटर पर गांगुली के साथ दो तस्वीर को शेयर किया। एक में गांगुली शर्ट उतारकर जीत का जश्न मना रहे हैं और दूसरे फोटो में वो कैफ के ऊपर चढ़े हुए हैं। इन दोनों तस्वीरों को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा, एक अच्छे बल्लेबाज से एक शानदार कप्तान तक और अब एक भारतीय क्रिकेट की अगुवाई कर रहे हैं। मैं अपने पसंदीदा कप्तान और मेंटोर Sourav Ganguly को जन्मदिन की बधाई देता हूं, लेकिन फौलादी सीना दिखाकर ऐसा कौन चढ़ता है दादा, हैप्पी बर्थडे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, गांगुली की कप्तानी में कैफ खेल चुके हैं। 2002 नेटवेस्ट ट्रॉफी के फाइनल मैच में कैफ की यादगार पारी ने भारत को जीत दिलाई थी। उसी मैच में गांगुली ने लॉर्ड्स की बालकनी में शर्ट उतारकर जीत का जश्न मनाया था। Nepal और भारत एक बार फिर से आए आमने सामने। Nepal अपनी हरकतों से बाज आने का नाम नहीं ले रहा है। एक बार फिर से Nepal ने भारत की जमीन पर अपनी दावेदारी पेश की है। मिली जानकारी के अनुसार सीतामढ़ी के भिट्ठा मोड़ के पास हो रहे सड़क निर्माण कार्य को नेपाली सैनिकों ने रोक दिया है। Nepal पुलिस के जवानों ने जमीन पर दावा करते हुए निर्माण कार्य को रोका है। Nepal पुलिस के जवानों का कहना है कि भारत की सीमा में 20 मीटर अंदर तक Nepal की जमीन है। सड़कों का निर्माण नो मैंस लैंड तक किया जा रहा है। हालांकि नेपाली पुलिस द्वारा काम रोके जाने पर मजदूर और सड़क निर्माण के लोग काफी ज्यादा नाराज दिखे, जिससे तनाव की स्थिति भी उत्पन्न हो गई थी। स्थिति बिगड़ता देख दोनों तरफ से जवान बॉर्डर पर जमा होना शुरू हो गए थे। हालांकि एसएसबी जवानों ने स्थिति संभालते हुए लोगों को यह कहकर शांत करवाया कि वरीय अधिकारी बात कर रहे हैं, मामला निपटा लेंगे, किसी को भी यहां बेवजह उलझने की जरूरत नहीं है। covid-19 के इस माहौल में इस बैंक ने अपने कर्मचारियों की सैलरी में आठ फीसदी की बढ़ोतरी। covid-19 के इस माहौल में जहां कई कर्मचारियों की नौकरी जा रही है तो कई कर्मचारी आधी तनख्वाह में काम करने पर मजबूर है। वहीं दूसरी तरफ निजी बैंक आईसीआईसीआई ने अपने अस्सी हजार फ्रंटलाइन कर्मचारियों की सैलरी में आठ फीसदी तक बढ़ोतरी करने का फैसला सुनाया है। इन कर्मचारियों को covid-19 के माहौल में काम करने का इनाम दिया गया है। यह कर्मचारी बैंक में काम करने वाले कुल कर्मचारियों की संख्या का अस्सी फीसदी से अधिक है। खबरों की माने तो इन कर्मचारियों को covid-19 में अपनी सेवाएं देने के लिए यह इनाम दिया गया है। हालांकि वेतन में यह बढ़ोतरी वित्त वर्ष 2020-21 के लिए ही की गई है, जो कि जुलाई से लागू हो गया है। आईसीआईसीआई बैंक को मार्च तिमाही में स्टैंड अलोन बेसिस पर 1221 करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ हुआ था, जो पिछले साल के तिमाही से छब्बीस फीसदी ज्यादा था। लॉकडाउन के दौरान कैंसिल हुए फ्लाइट के रिफंड मामले में सुप्रीम कोर्ट ने भेजा नोटिस। covid-19 के बढ़ते प्रभाव के लिए सरकार ने मार्च से जून तक लॉकडाउन का ऐलान किया था, जिसकी वजह से कई सारी उड़ानें भी कैंसिल हो गई थी, जिनके टिकट का पूरा पैसा वापस कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और डीजीसीए को नोटिस भेज दिया है। इसके बारे में सर्वोच्च न्यायालय में दायर याचिका की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने यह नोटिस भेजा है। मिली जानकारी के अनुसार इन याचिकाओं में कहा गया था कि एयरलाइंस टिकट का पैसा लौटाने में विफल रही है और वो गलत तरीके से यात्रियों पर जबरदस्ती क्रेडिट सेल की व्यवस्था थोपने का प्रयास कर रही है, जिसके बाद सुनवाई के दौरान संक्षिप्त तौर पर कहा गया है कि नोटिस जारी किया जाए। टिकट का पैसा लौटाने से इनकार करना मनमानी है, यह नागरिक उड्डयन जरूरतों के खिलाफ है। Maharashtra, दिल्ली के अलावा कई राज्य भी covid-19 की चपेट में आ रहे हैं तेजी से। अभी तक Maharashtra और दिल्ली ऐसे राज्य हैं जहां पर covid-19 संक्रमितों की संख्या में बेलगाम बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब उसके बाद दूसरे राज्यों में भी ऐसे हैं जहां पर covid-19 की बढ़ोतरी बड़ी तेजी से हो रही है। मिली जानकारी के अनुसार तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, केरल और असम में संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। इन राज्यों में सामुदायिक संक्रमण की आशंका जताई जाने लगी है। तमाम ऐसे मरीज सामने आ रहे हैं जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री का पता ही नहीं चल पाया है, यानी कि संक्रमित कैसे हुए यह पता करना मुश्किल हो पा रहा है। इसे देखते हुए राज्य सरकार serological survey, tracing, random antigen testing का सहारा ले रही है। कर्नाटक में भी सरकार ने सभी कर्मचारियों को ट्रेसिंग पर लगा दिया है। वहीं ओडिशा में 21 जिलों में संक्रमण पहुंच चुका है। सोशल मीडिया पर ट्रोल होने के बाद करण जौहर की हुई बुरी हालत। Sushant Singh Rajput के जाने के बाद लगातार करण जौहर को सोशल मीडिया पर लोगों की नाराजगी का सामना करना पड़ रहा है और यही कारण है कि लोग द्वारा लगातार किए जा रहे टिप्पणी के कारण करण जौहर की हालत बेहद खराब हो गई है। करण जौहर के करीबी दोस्त ने इस बात का खुलासा किया है। एक इंटरव्यू में करण के दोस्त ने उनकी हालत के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि करण फिलहाल बुरी तरह टूट गए हैं। करण को कई सालों से ट्रोल किया जा रहा है। उन्हें लगने लगा था कि यह सब वो झेल कर उन्हें इसकी आदत हो गई है, लेकिन सुशांत के जाने के बाद लोगों ने जिस तरह उन्हें निशाने पर लिया है, लोगों की नज़र में वो खुद को अकेला पा रहे हैं और गलत भावना से देख रहे हैं। वो बुरी तरह से हिल गए हैं। करण के करीबी सारे लोगों को इसी चक्कर में ट्रोल किया जा रहा है और इन सब के लिए वो खुद को जिम्मेदार मान रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कई राज्यों में covid-19 के सामुदायिक संक्रमण की आशंका उत्पन्न होने के बाद भारत में लॉकडाउन के नियमों को दोबारा से लागू करना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।